हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Learn and Fun पर। मैं हूं भूमिका चौहान और आज हम करेंगे हमारी बुक का chapter number 1, the last lesson. Last lesson chapter लिखा है अल्फांसे डॉडेट ने और ये बात है फ्रैंको पर्शियन वॉर के टाइम की। सो, आखिरकार ये चैप्टर के अंदर हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं, हम जानेंगे लैंग्वेज के इंपॉर्टेंस के बारे में और वॉर का क्या इम्पैक्ट होता है कॉमन लोगों के ऊपर उसके बारे में। लिंग्विस्टिक शोविनिज्म जो है वो भी एक मेजर थीम है इस चैप्टर के अंदर। आइए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। पहले मैं आपको थोड़ा बैकग्राउंड बता देती हूँ। बात है फ्रैंको पर्शिया वॉर के टाइम की, मतलब फ्रांस और पर्शिया के बीच में वॉर चल रहा था। पर्शिया जो है वो उस समय पर हम बोल सकते हैं कि जर्मनी, पार्ट्स ऑफ ऑस्ट्रिया और पोलैंड से मिलकर बना हुआ था, राइट। बर्लिन का भी आप नाम सुनेंगे तो बर्लिन जो है वो जर्मनी की लार्जेस्ट सिटी है। अब 19 जुलाई 1870 से लेके 10th मई 1871 के बीच की ये बात है जब वॉर चल रहा था। और वॉर के टाइम पे आपको पता है कि कितनी ज़्यादा जो भी सिचुएशन है वो आ, खराब हो जाती है, लोग पैनिक करते हैं, बहुत सारी चीज़ों की कमी आ जाती है और उनके बीच में एक ऐसी चीज़ हुई जो इस चैप्टर से आपको मालूम पड़ेगी। सो, यहाँ पर एक आप मैप देख रहे हो, इस मैप के अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये फ्रांस दिखा रखा है और ये लरेन और अल्सेस दिखा रखे हैं। ये दोनों डिस्ट्रिक्ट्स क्या हुआ वॉर के टाइम पे जब फ्रांस वॉर हार गया तो ये दोनों डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं वो पर्शिया के हाथों में चली गई। और जब ये दोनों पर्शिया के हाथों में चली गई, यहाँ पर आपने देखा ये जो पूरा ग्रीन कलर का पार्ट दिख रहा है, यहाँ लिखा है किंगडम ऑफ पर्शिया, ठीक है, और ग्रीन और येलो जो दिख रहा है वो है जर्मन एम्पायर। सो पर्शिया मैंने यही बताया आपको कि जर्मनी, पार्ट्स ऑफ ऑस्ट्रिया और पोलैंड से मिलकर बना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑस्ट्रिया लिखा हुआ है। तो ये रहा बर्लिन, ठीक है, ये लार्जेस्ट सिटी है जर्मनी की। अब ये दोनों जो हैं वो येलो वाले में दिखा दिए हैं, राइट। फ्रांस यहाँ पर पिंक में दिखाया हुआ है लेकिन ये येलो में दिखा दिए हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये हार चुके थे और अब ये जर्मन एम्पायर के अंदर आ गया था, right. So Persia is equal to Germany, parts of Austria and Poland, Berlin largest city of Germany. अब ये आपको सारी चीजें जो बेसिक बेसिक थी वो मैंने आपको बता दी। इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ने क्या वाले हैं, दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। Impact of war on common people, युद्ध जो होता है, वॉर जो होता है उसका क्या असर पड़ता है आम लोगों के ऊपर, एंड इंपॉर्टेंस ऑफ लैंग्वेज, कि भाषा जो है वो कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और लोगों का क्या मानना है, कैसे एक अनरीजनेबल अग्रेसिव बिलीफ लोगों का है कि उनकी लैंग्वेज जो है वो सबसे ज्यादा बेटर है। जैसा मैंने आपको बताया लिंग्विस्टिक शॉविनिज्म के बारे में इसमें बात की गई है।
That is an aggressive or we can say an unreasonable belief that their own language is better than all other languages. ठीक है, सो ये एक बहुत ही हम कह सकते हैं कि अजीब सा ऊटपटांग सा बिना सर पैर का एक बिलीफ होता है that their language is superior to all other languages. Clear? That is linguistic chauvinism. बहुत सी बार एग्जाम में क्वेश्चंस पूछ लेते हैं इससे related. So the last lesson written by Alphonse Daudet narrates about the year 1870. 1870 की बात की गई है इसके अंदर, when the Persian forces under Bismarck, again a very important point कि बिस्मार्क के, हम बोलते हैं ना कि इसके नेतृत्व में या फिर बिस्मार्क यहाँ पर जो थे वो फर्स्ट चांसलर थे जर्मनी के। ठीक है, चांसलर कौन होता है? जो चीफ होता है, ठीक है, गवर्नमेंट का। तो उस समय पर जो जर्मनी की गवर्नमेंट थी उनके वो चीफ थे, तो उन्होंने ही ऑर्डर्स दिए थे और उन्हीं ने अटैक किया था और फ्रांस को कैप्चर किया था। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि उस समय की बात है जब बर्लिन, सॉरी, जो बिस्मार्क हैं, इनका पूरा नाम है ऑटो वॉन बिस्मार्क, 1815 टू 1898, जन्म हुआ 1815 में, डेथ हुई 1898 में, और बिस्मार्क के अंडर इन्होंने फ्रांस पे काबू पा लिया था। ठीक है, आइए बढ़ते हैं आगे। So, uh, the French districts of Alsace and Lorraine went into Persian hands. The new Persian rulers discontinued the teaching of French in the schools of these two districts. अब चैप्टर के अंदर आप जानेंगे कि ये जो दोनों ही डिस्ट्रिक्ट्स थी, अल्सेस और लॉरेन, ये जो है पर्शियाई हाथों में चली गई थी। ठीक है, वो लोग रूल करने लगे थे, अब तो ये उनके अंडर चला गया था। और जो नए पर्शियन रूल्स बनाए गए उसके अंडर ये बोला गया कि यार अब से फ्रेंच लैंग्वेज यहाँ नहीं पढ़ाई जाएगी। पहले वो फ्रांस का पार्ट थे तो इसीलिए वहां पर क्या था, फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ाई जाती थी, लेकिन अब क्या हो गया, वो लोग पर्शिया के हाथों में चले गए, तो अब वहां पर जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाने वाली थी, राइट। तो उन्होंने बोल दिया कि अब फ्रेंच नहीं पढ़ाई जाएगी यहाँ के दोनों ही डिस्ट्रिक्ट्स के स्कूल्स में। ठीक है, अब यहाँ पर दो कैरेक्टर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। एक तो मिलेगा एम हैमल, ठीक है, ये कौन है, ये टीचर है, और दूसरा कैरेक्टर है हमारा फ्रांज, F R A N Z। ठीक है, और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स आएंगे, उनके बारे में मैं आपको बीच-बीच में बताती रहूंगी। So the French teachers were asked to leave. अब फ्रेंच टीचर्स को क्या बोला गया कि आप लोग यहाँ से जाइए, अब आपका कोई काम नहीं है। And M Hamel could no longer stay in his old school. और एम हैमल, ये मेन कैरेक्टर हैं दोनों, ठीक है। सो एम हैमल को अब बोल दिया गया कि आपका यहाँ पर कोई काम नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अब यहाँ से जाना पड़ेगा।
Still he gave the last lesson to his students with utmost devotion and sincerity as ever. लेकिन फिर भी उन्होंने अपना आखिरी लेसन क्लास को दिया, राइट right? और वो भी पूरी सिंसियरिटी के साथ, पूरे डिवोशन के साथ। उन्हें ऐसा लग रहा था उस टाइम पे कि आज ये मेरी आखिरी क्लास है और मैं जितना भी कुछ जानता हूँ, जितनी भी मुझे नॉलेज है, मैं वो सारी की सारी इन बच्चों को दे दूँ। ठीक है, यहाँ जितने भी लोग मौजूद हैं उन सभी को मैं वो सब कुछ बता दूं जो मुझे आता है, because आज के बाद इन लोगों से इनकी लैंग्वेज छीन ली जाएगी और जब आपसे आपकी लैंग्वेज छीन ली जाती है that means आपसे आपकी आइडेंटिटी जो है वो छीन रहे हैं। ठीक है, अब आप आगे से एक फ्रेंचमैन नहीं कहलाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एक इंडियन हैं, आपसे आपकी लैंग्वेज छीन ली जाए तो आगे से आप फिर इंडियन नहीं कहलाएंगे अगर आपको अपनी लैंग्वेज ही नहीं आती है तो, राइट। चलिए, सो मेन पॉइंट्स के साथ मैं इस चैप्टर को आपको एक्सप्लेन करूंगी। स्टार्ट करते हैं। Franz is afraid of going to school as he has not learned participles. Franz नाम का एक लड़का है और वो बहुत ज़्यादा डरा हुआ है। क्यों डरा हुआ है? क्योंकि टीचर ने उसको पार्टिसिपल के रूल्स याद करने के लिए बोला था और अब फ्रेंच, अ, फ्रांज जो है वो रूल्स याद नहीं किए हुए हैं। अब यार ऑब्वियस सी बात है, जिस दिन स्कूल का होमवर्क नहीं किया हुआ होता उस दिन क्या चलता है दिमाग में, आज बंक मार ही लेते हैं, आज निकल लेते हैं कहीं और, राइट। तो ऐसा ही फ्रांस के साथ हो रहा था। सोचा छोड़ना यार, बाहर मौसम देख कितना बढ़िया है, धूप निकली हुई है, चिड़िया चहचहा रही है, पर्शियन सोल्जर्स ड्रिल कर रहे हैं, क्यों जाना है। लेकिन उसने अपने दिल को समझाया, right. So, uh, wants to enjoy the beauty of nature. वो क्या चाहता था, ये प्रकृति की खूबसूरती को एंजॉय करना चाहता था। द ब्राइट सनशाइन, बढ़िया सूरज निकला हुआ था। The birds chirping in the woods, पेड़ों पर बैठी हुई जो बर्ड्स थी वो चहचहा रही थी। And Persian soldiers drilling but resisted. See यहाँ पर मैंने इसको रेड कलर से दिखाया है, पर्शियन सोल्जर्स ड्रिलिंग, कि पर्शियन सोल्जर्स जो है वो ड्रिल कर रहे थे, मतलब अपनी प्रैक्टिस कर रहे थे, अपनी जो भी ट्रेनिंग होती है वो कर रहे थे। पर्शियन सोल्जर्स दिखाया गया है, इससे हमें अपने आप समझ में आ जाता है कि दोनों डिस्ट्रिक्ट्स जो है वो अब किसके हाथों में चली गई थी, पर्शिया के हाथों में। इसीलिए पर्शियन सोल्जर्स वहां पर ड्रिल कर रहे थे, फ्रेंच सोल्जर्स वहां पर ड्रिल नहीं कर रहे थे, राइट। यस, चलिए। सो, अब वो देर हो रही है उसको, ठीक है, और वो निकल चुका है अपने घर से। यहाँ पर ना जब वो क्रॉस कर रहा था तो टाउन हॉल एक जगह आती है। अगर आप देखोगे तो जो टाउन हॉल होता है बेसिकली किसी भी जगह पे, वो एक ऐसी जगह होती है जहां पर कोई भी ऑर्डर्स वगैरह आते हैं या कोई भी बड़ी मीटिंग करनी होती है। जैसे अपने गांव वगैरह में पंचायत भवन नहीं होता है, होता है ना कि सब कुछ वहां पर ही होता है, राइट right? कोई भी इंपॉर्टेंट मीटिंग होगी, कोई भी गेस्ट आएगा या कोई भी ऑर्डर्स आएंगे या गांव में अब से क्या होगा क्या नहीं होगा, सब कुछ वहां पर डिस्कस होता है। अल्सेस और लॉरेन में भी ऐसा ही कुछ था और वहां पर बुलेटिन बोर्ड के ऊपर प्रॉपरली कुछ नोटिस लगा हुआ था, ठीक है, कुछ खबर छपी हुई थी और वो जहां पर बुलेटिन बोर्ड था वो कहाँ था, टाउन हॉल में।
अब हमारा फ्रांस जो है वो स्कूल की तरफ जा रहा है, रास्ते में टाउन हॉल पड़ता है। जब वो क्रॉस करके जा रहा था, जल्दी जल्दी में था, तो जब वो जा रहा था तो वो देखता है यार इस बुलेटिन बोर्ड के बाहर फिर भीड़ लगी हुई है, और ये देख के वो काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। अब वो डर क्यों जाता है? वो डर इसलिए जाता है क्योंकि पिछले काफ़ी समय से जो भी खबर लगी थी ना बुलेटिन बोर्ड पे, सारी की सारी मनहूस थी, एक भी अच्छी खबर नहीं लगी थी। क्या क्या थी वो खबरें, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर वो बोलता है what's on the bulletin board that there is so much of chaos, I should get going, I am late for the class. अब वो सोचता है यार ये क्या लगा होगा बुलेटिन बोर्ड पे, यार समझ नहीं आ रहा है, है ना, अब क्या बुरा हो गया, अब क्या वापस से मतलब हो गया है, ठीक है, उसको ऐसा लगता है। पर वो कहता है मुझे रुकता नहीं है वहां पे, वो भीड़ के पास चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है, स्कूल के लिए लेट हो रहा होता है ना, इसलिए, ठीक है। So on reaching school Franz notices unusual silence. Franz describes the usual scene at the school in the mornings. A lot of noise created by the moving of desks, children repeating their lessons and teachers striking the table with the rulers could be heard. अब यार एक बात सुनो मेरी, हम स्कूल जब भी जाते हैं, अभी फ्रांस जब बुलेटिन बोर्ड को क्रॉस कर रहा होता है ना, तो वहां पर ब्लैकस्मिथ होता है, मास्टर ब्लैकस्मिथ, और वो क्या करता है, वो फ्रांस को आवाज देता है, ठीक है, और फ्रांस को क्या बोलता है कि अरे अरे आराम से जा, कोई बात नहीं, तू टाइम से स्कूल पहुंच जाएगा। वो ऐसा इसलिए बोलता है, वॉचर नाम होता है उसका, तो वो ऐसा इसलिए बोलता है क्योंकि उसे पता था कि बुलेटिन बोर्ड पर क्या लिखा हुआ है, ठीक है। लेकिन अभी तक फ्रांस को नहीं पता था, फ्रांस को लगा मेरे को चिढ़ाने के लिए बोल रहा है, ठीक है। अब फ्रांस जो है वो स्कूल पहुंच जाता है। स्कूल पहुंचकर वो क्या नोटिस करता है, एक अजीब सी सन्नाटा जो है स्कूल में, अनयूजुअल साइलेंस है। हम जब स्कूल जाते हैं वीकडेज में तो कितना हल्ला गुल्ला होता है यार स्कूल में, अलग-अलग तरीके की आवाजें आ रही होती है हर जगह से, लेकिन उस दिन स्कूल में बिल्कुल सन्नाटा था। स्कूल कैसा लग रहा था? संडे मॉर्निंग जैसा। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि उस दिन स्कूल कैसा लग रहा था, संडे मॉर्निंग जैसा। So Franz describes the usual scene at the school in the morning. तो चैप्टर के अंदर फिर डिस्क्राइब किया गया है कि अक्सर स्कूल में किस किस तरीके की आवाजें आती हैं जो उस दिन नहीं आ रही थी, right. So a lot of noise created by the moving of desks, कि जो भी हमारी बेंचेस वगैरह होती है उन्हें बच्चे आगे पीछे खिसकाते रहते हैं। Children repeating their lessons and striking, teachers striking the tables. बच्चे लगातार एक स्वर में, एक आवाज में अपनी लेसन्स रिपीट कर रहे होते हैं, कुछ बच्चे कान पे हाथ रख के अपने लेसन्स को बोल रहे होते हैं, ठीक है। सो एक अलग तरीके का कमोशन, एक अलग तरीके की हसल बसल हमें देखने को मिलती है स्कूल के अंदर। Table with rulers could be heard. Teacher जो है टेबल के ऊपर अपने डंडे से मार रहा होता है बच्चों को साइलेंट कराने के लिए। बच्चे जो है वो एक स्वर में, यूनिसन में हम कह सकते हैं कि वो लगातार अपने चैप्टर्स को बोल रहे होते हैं या कोई पोम बोल रहे होते हैं या प्रेयर्स बोल रहे होते हैं, राइट? इस तरीके की यूजुअल आवाज़ें आती हैं। और फ्रांस बोलता है कि यार ये आवाज़ें इतनी तेज़ होती थी कि बाहर गली तक भी कोई इन्हें सुन सकता था, लेकिन उस दिन बिल्कुल सन्नाटा था। So but of course that day everything had to be as quiet as Sunday morning, right? तो कह रहा है यार ऑब्वियस सी बात है, मैं लेट था ना, इसीलिए उस दिन सन्नाटा तो होना ही था, क्योंकि फ्रांस इसी भरोसे गया था। फ्रांस किस भरोसे गया था कि मैं क्या करूंगा, चुपचाप इतने शोर शराबे में अपनी क्लास के अंदर घुस जाऊंगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा। बट उस दिन तो स्कूल में मिला सन्नाटा, फ्रांस ऑलरेडी लेट था, अब फ्रांस की बैंड बजने वाली थी। Let's see. Franz was ashamed of being late and feared a scolding as he had to enter the class in front of everyone. अब फ्रांस जो है बहुत ज़्यादा शर्मिंदा था लेट होने की वजह से, एंड फियर्ड, और उसे डर लग रहा था कि यार अब तो डांट पड़ने वाली है, ठीक है, as he had to enter the class in front of everyone, क्योंकि अब उसको क्लास के अंदर सबके सामने एंट्री लेनी है। वो खिड़की में से देखता है सारे दोस्त ऑलरेडी क्लास के अंदर बैठे हुए हैं। अब वो सोचता है आज तो बैंड बजी, आज तो बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदा होना पड़ेगा, और लाल हो गया फ्रांस शर्म के मारे, ठीक है, डर लग रहा था उसे, उसे लगा कि अब ये टीचर तो छोड़ने वाला नहीं, और उसे पता था कि जो एम हैमल है बहुत क्रैंकी टाइप का बंदा है, ठीक है। So Franz noticed that their teacher had worn blue, beautiful green coat, his frilled shirt and the little black slip, silk cap, all embroidered. So the teacher normally wore it on occasion like inspection and prize distribution days. अब देखो उसने पहले क्या देखा, उसने खिड़की में से देखा कि अंदर सारे बच्चे आ गए, उसने देखा आ गए। वो गेट पर जाता है कि अब चल यार हिम्मत करके मैं चला ही जाता हूँ, जाना तो पड़ेगा ही। जैसे ही वो क्लास के अंदर टीचर से पूछता होगा मे आई कम इन वगैरह या कुछ, तो इतने में एम हैमल उसे बड़े प्यार से बुला लेते हैं अंदर। उसे लगा था कि आज तो गालियां पड़ेंगी, लेकिन बड़े प्यार से उसको अंदर बुला लिया कि अरे लिटिल फ्रांस तुम आ गए, आ जाओ आ जाओ, हम तो तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे। फ्रांस ऐसे बोले क्या ये ये क्या हुआ मेरे साथ, है ना। फ्रांस पूरा शर्मिंदा एकदम लाल हो रखा है, चुपचाप जाके फटाफट अपनी सीट पे कूद के बैठ गया। अब इतने में वो अपने डर से निकला ही था कि वो क्या नोटिस करता है कि उनका जो टीचर है उसने एक ब्यूटीफुल ग्रीन कलर का कोट पहना हुआ है, शर्ट है अंदर फ्रिल वाली, and the little black silk cap, और छोटी सी ब्लैक कलर की सिल्क की कैप पहनी हुई है गोल, ऑल एम्ब्रॉयडर्ड, और उस पर पूरी कढ़ाई हो रखी है। So the teacher normally wore it on occasions like inspection and prize distribution days. और ये चीजें जो है वो यूजुअली कब पहना करते थे? होता है ना स्कूल में इंस्पेक्शन है, प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन है, एनुअल फंक्शन है, तो हम कुछ कपड़े बचा के रखते हैं कि अच्छे अच्छे ओकेजन्स पर पहनेंगे। तो वो कपड़े टीचर के उसे पता चल गया कि आज तो ऐसा कुछ स्पेशल नहीं है, फिर आखिरकार ये क्यों पहन के आए हैं ये वाले कपड़े, है ना।
The last benches of the classroom were occupied by the senior village men. अब उसने चल टीचर को देख लिया कि यार इसे ऐसे कपड़े पहन रखे हैं। इतने में उसका ध्यान गया पीछे वाली बेंचेस पे जो अक्सर खाली रहती थी, और वो वहाँ पर देखता है कि यार सीनियर विलेज मैन जो है बैठे हुए हैं, मतलब बूढ़े बूढ़े लोग थे ना जो गाँव के, वो बैठे हुए थे, जैसे Hauser who was wearing his three cornered hat, the retired mayor, post master, ये लोग बैठे हुए थे। ठीक है, ये लोग वहाँ पर बैठे हुए थे। And M Hamel told them it was their last lesson in French, as the Prussians in Berlin had ordered that French language would no longer be taught in the schools of Alsace and Lorraine and the German language be taught instead. अब ये सब लोग वो पीछे बैठे हुए हैं और इतने में ही वो देखता है यार ये आज यहाँ पे क्यों बैठे हुए हैं। काफ़ी लोग, हॉजर आया हुआ था, फॉर्मर मेयर, पोस्ट मास्टर वगैरह काफ़ी सारे लोग आए हुए थे और ओल्ड प्राइमर लेकर आए हुए थे अपना। प्राइमर क्या होता है कि जो वर्णमाला की हमारी बुक होती है ना, अल्फ़ाबेट वाली बुक होती है जिसमें ए बी सी डी पढ़ते हैं, तो उनके पास कोई पुरानी होगी तो वो लेकर आए हुए थे। अब इतने में ही उनका टीचर जो है वो ये बोलता है कि बच्चों आज तुम्हारा आखिरी लेसन है, और इसी चीज़ की वजह से इस चैप्टर का नाम the last lesson रखा गया है, और इसलिए भी रखा गया है क्योंकि एम हैमल का भी ये लास्ट लेसन ही था। सो एम हैमल ने बच्चों को बताया कि अब से तुम्हारे स्कूल्स में फ्रेंच नहीं पढ़ाई जाएगी क्योंकि बर्लिन से ऑर्डर आए हैं कि अब से फ्रेंच लैंग्वेज आप दोनों स्टेट्स, डिस्ट्रिक्ट्स के स्कूल में नहीं पढ़ाई जाएगी और जर्मन लैंग्वेज जो है उसकी जगह पढ़ाई जाएगी। और ये सुन के इतना बड़ा धक्का लगता है, मतलब बिजली की तरह टूट पड़ते हैं ये वाले वर्ड्स एम हैमल के फ्रांस के ऊपर, क्योंकि फ्रांस को कुछ नहीं आता था अभी अपनी लैंग्वेज से रिलेटेड, और वो ये सोच रहा था कि यार मैं रोज ये सोचता था कल पढ़ लूंगा, कल पढ़ लूंगा, और आज ये दिन आ गया। Franz regretted for not being serious towards studies and for wasting his time in hunting birds' eggs and playing in the Saar River. और वो कह रहे हैं कि यार मैं, मैं मतलब वो मन ही मन में इतना दुख हो रहा है उसको, उतना रिग्रेट फील कर रहा है कि मैं कुछ चिड़ियों के अंडे ढूंढता हुआ घूम रहा हूँ, सार रिवर में मैं वहां पे आराम से खेलता हुआ घूम रहा हूँ। बोले मैं क्या कर रहा था, मैंने अपनी पढ़ाई पर ध्यान क्यों नहीं दिया, और आज ये दिन आ गया कि अब से मुझे कभी भी मेरी लैंग्वेज पढ़ने को नहीं मिलेगी, मुझे तो कुछ भी नहीं आता है, है ना। So the village men had come to the class as they were also repenting for not having not, uh, have studied well in their childhood, and they had come to thank their teacher for his 40 years of service as a teacher of Franz. So basically अब यहाँ पर उसे ये realize हो गया था, जैसे ही टीचर ने बताया कि ये last lesson है, तो उसे लगा कि अच्छा ये जो पीछे बैक बेंचेस पे लोग बैठे हुए ना, ये अपनी रिस्पेक्ट शो करने के लिए आए हुए हैं एम हैमल के लिए, क्योंकि इन लोगों को भी पछतावा हो रहा था कि सही समय पर इन्होंने पढ़ाई नहीं की और आज आखिरी दिन आ गया है, राइट right? और वो यहाँ पर एक्चुअल में टीचर को thank you कहने के लिए आए थे जिन्होंने 40 साल जो है स्कूल को यहाँ पर प्रोवाइड किए, फेयरवेल देने आए थे basically. So the teacher calls out to Franz as it is his turn to recite the topic of participles. And अब टीचर जो है वो क्या करते हैं, फ्रांस को उठाते हैं कि उठो फ्रांस, चलो पार्टिसिपल्स के रूल्स जो है वो पढ़कर बताओ। अब उस टाइम पे ना फ्रांस जो था वो पूरे दिल से चाहता था कि वो उन रूल्स को ऐसे बता दे, मतलब बिल्कुल फर्राटेदार, एकदम फ्लुएंटली, लेकिन वो पहले वर्ड पे अटक गया। कैन यू इमेजिन, पहले वर्ड पे ही अटक गया और उसको इतना शर्मिंदा फील हुआ, इतना शर्मिंदा और इतना बुरा फील हुआ, ठीक है, जो चीज उसको इतनी फ्लुएंटली पढ़ देनी चाहिए थी उसका वो फर्स्ट लेटर भी नहीं पढ़ पा रहा था, फर्स्ट वर्ड नहीं पढ़ पा रहा था। So, uh, M Hamel says that all the people of Alsace were to be blamed as no one was serious towards learning. अब एम हैमल जो है वो यहाँ पर कहते हैं कि तू टेंशन मत ले, मैं तुझे डांटूंगा नहीं, क्योंकि ये तेरी गलती नहीं है, ये हम सबकी गलती है, मेरी भी गलती है, तेरी भी गलती है, तेरे पेरेंट्स की भी गलती है। अब तीनों की गलती कैसे है, तेरी गलती कैसे है? तू अपनी पढ़ाई को लेके हमेशा ढीला कि भाई नहीं मैं कल पढ़ लूंगा, परसों पढ़ लूंगा, ठीक है, लेट आना, स्कूल बंक करना। तेरे पेरेंट्स का कसूर क्यों है, उन्हें क्यों ब्लेम करना चाहिए? क्योंकि वो लोग तुझे काम करने मिल में या फिर फील्ड्स पर भेज देते थे ताकि कुछ एक्स्ट्रा पैसा कमा सके। मेरी गलती क्यों है कि यार मेरा कभी भी फिशिंग वगैरह करने का मन करता था या मेरा कहीं बाहर जाने का मन करता या मेरे को मेरे पौधों में पानी डलवाना होता तो मैं तुझे भेज देता था इंस्टेड तुझे पढ़ाने के, या मैं खुद छुट्टी ले लेता था। हम सबकी गलती है। वो ये बोलते हैं कि अल्सेस और लॉरेन के लोगों की ये सबसे बड़ी गलती है कि ये लोग सारी चीज़ें कल पर डालते हैं। सो, uh, वो कहते हैं कि सिर्फ तुझे ब्लेम नहीं कर रहे यहाँ पे, हम सबको ब्लेम होना पड़ेगा, यहाँ पर हम सबके ऊपर ब्लेम है क्योंकि हम कभी भी अपनी पढ़ाई को लेके सीरियस नहीं रहे। And he tells the class that the enemies would laugh at them and say that they only show to be Frenchmen as they can neither speak nor write their own language. अब वो यहाँ क्या बोल रहे हैं, वो ये बोलते हैं क्लास को that the enemies, जो पर्शियंस है, जो शत्रु हैं हमारे, वो हंसेंगे हम पर। क्यों हंसेंगे? क्योंकि वो ये कहेंगे that they only show to be Frenchmen. वो कहेंगे कि ये केवल दिखावा करते हैं कि ये फ्रेंचमैन है, रियल में तो इन लोगों को अपनी भाषा भी नहीं आती, ना ये अपनी भाषा बोल पाते हैं, ना ये अपनी भाषा लिख पाते हैं। तो किस दम पे तुम बोल रहे हो कि तुम फ्रेंच के आदमी हो? मतलब जैसे हम बोले ना कि हम इंडियन है, तो बोले किस दम पे बोल रहे हो, तुझे तेरी भाषा लिखनी और बोलनी तो आती नहीं है, है ना। So he says that Franz should not feel guilty as everyone is at fault. तो वो यही बोलते हैं उसको कि तू इतना दिल पे मत ले बेटा, क्योंकि सबकी गलती है, तेरे अकेले की गलती नहीं है।
अब वो यही बोलते हैं कि मैं भी, मुझे फिशिंग करनी होती थी, मैं मतलब छुट्टी दे देता था, तुझे पौधों को पानी देने के लिए भेज देता था and all that. M. Hamel praises their mother tongue, French language, as being the most beautiful, clearest and most logical language in the world. Uh, please make sure जो भी चीज़ें मैंने बोल्ड में ब्लैक में लिखी हुई हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, प्लस चैप्टर्स से उन, uh, जो चैप्टर है उससे इसका बहुत ज़्यादा रेलेवेंस है, ठीक है, तो आप ध्यान रखिएगा इन पॉइंट्स का। एम हैमल जो है वो प्रेज करते हैं काफ़ी आ, अपनी मदर टंग को। अब वो यहाँ पर ये बता रहे हैं कि यार ये जो तुम्हारी फ्रेंच भाषा है ना, ये बहुत लॉजिकल लैंग्वेज है, ये दुनिया की सबसे खूबसूरत लैंग्वेज है क्योंकि ये सबसे क्लियर, सबसे लॉजिकल, सबसे ब्यूटीफुल लैंग्वेज है, ठीक है, most beautiful, clearest, superlative degree use किया कि इससे क्लियर लैंग्वेज और कोई नहीं है, and most logical language in the world. दुनिया में जितनी भी लैंग्वेज है उन सब में सबसे ज्यादा लॉजिकल लैंग्वेज यही है। He tells the class to guard their language as it is the only way to free oneself from the prison of slavery. A very important point, please make sure कि आप इसे याद रखें। यहाँ पर एम हैमल ने ये बोला कि कोई भी इंसान जब अपनी लैंग्वेज के ऊपर पकड़ बनाकर रखता है, उसको प्रोटेक्ट करके रखता है अपने बीच में, उसको जिंदा रखता है, तो किसी में भी दम नहीं है, ठीक है, कि तुमसे तुम्हारी वो लैंग्वेज छीन ले। एक्चुअल में अगर तुम्हारा तुम्हारी लैंग्वेज के ऊपर पकड़ है तो ये एक तरीके से तुम्हारी जेल की चाबी है। He tells the class to guard their language. वो क्या बोलते हैं कि अपनी लैंग्वेज को गार्ड करके रखो, as it is the only way to free oneself, क्योंकि ये एक लौता तरीका है जिससे आप आजाद हो सकते हो from the prison of slavery, गुलामी की जंजीरों से या जेल से, right? So if a person knows his mother tongue well, अगर एक इंसान अपनी भाषा, अपनी मातृभाषा को बहुत अच्छे से जानता है, no one else can enslave him, कोई भी बंदा उसे गुलाम नहीं बना सकता। And knowing the mother tongue well as a language is a tool to fight domination. Very important point. अपनी मदर टंग को अच्छे से जब हम जानते हैं, पकड़ अगर उसके ऊपर हमारी अच्छी है एक भाषा के तौर पर, तो ये एक टूल है, ये एक हम बोल सकते हैं टू फाइट डोमिनेशन, कि अगर कोई हमारे ऊपर आकर कुछ भी डोमिनेट हमें करने की कोशिश करता है कि नहीं अब से तुम ये चीज़ नहीं ये फॉलो करोगे, तो ये एक टूल है जिसकी मदद से हम वो डोमिनेशन अपने ऊपर होने से अपने आप को बचा सकते हैं। Clear? So the teacher took a lesson in grammar. उसके बाद टीचर जो है वो एक ग्रामर में लेसन लेते हैं उनका। ग्रामर के बाद they had a lesson in writing. उसके बाद राइटिंग का लेसन होता है। तो एम हैमल जो है उन लोगों को नोटबुक्स देते हैं और उस दिन वो नई नोटबुक्स लेकर आए होते हैं और उन सभी नोटबुक्स में बहुत ही प्यारी हैंडराइटिंग में लिखा होता है France Alsace, France Alsace, France Alsace, France Alsace, यही लिखा होता है और बहुत प्यारे तरीके से, और नीचे बच्चों को वही चीज लिखनी होती है। तो पता है फ्रांस को क्या लगता है? फ्रांस को लगता है कि यार वो जो बुक्स थी ना, जब हमें दी गई, हम सबको बांटी गई, तो ऐसा लग रहा था कि छोटे-छोटे झंडे जो है फ्रांस के वो लगे हुए हों पूरी क्लास में और वो लहरा रहे हों। और सब लोग जब बैठकर उसको लिखने लगे तो क्लास में इतना गहरा सन्नाटा था कि पेन के पेपर पर चलने की भी आवाज आ रही थी। एकदम से क्लास में कोई कीड़ा आ गया, किसी का भी ध्यान उसके ऊपर नहीं गया। छोटे-छोटे बच्चे कोशिश कर रहे हैं जैसा भी उनसे लिखा जा रहा है उस तरीके से लिखने की। और ये सब बैठकर जब वो सोच रहा था, इतने में ही वहां पर कुछ कबूतर होते हैं, वो वहां पर अपना साउंड निकाल रहे होते हैं। तो तब हमारा जो मतलब कि फ्रांस है, जो बहुत धक्के में था बेचारा, वो सोचता है कि यार ये लोग क्या इनसे भी जर्मन बुलवा लेंगे। यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको बताऊंगी, अभी आगे बढ़ते हैं। एकदम से एक कीड़ा आ जाता है क्लास के अंदर। So the coo sound of the pigeons could be heard in the class. जो कू की साउंड होती है पिजन्स की, वो क्लास में सुनी जा सकती थी। And Franz wondered that would the Persian force, कि जो क्या पर्शियन लोग हैं वो फोर्स करेंगे पिजन्स को कि वो भी अपनी लैंग्वेज चेंज करें और जर्मन लैंग्वेज के अंदर कू का साउंड निकालें। So the writer wants to say that language comes naturally to a being. Very important point, यहाँ पर से क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में कि राइटर यहाँ कहना चाहते हैं कि जो लैंग्वेज है वो नेचुरल चीज है, ठीक है, आप बचपन से जहाँ पैदा हुए वहां की लैंग्वेज आप सीखने लग जाते हो। And it can not be forced upon anyone, और ये किसी के ऊपर थोपी नहीं जा सकती। So be it the pigeons और द फ्रेंचमैन, चाहे वो पिजन्स हो चाहे वो फ्रेंचमैन हो। एक चीज और यहाँ पर बताई गई है, अगर हम देखें तो, तो वो ये है कि जैसे जो पिजन्स हैं उनके कू की आवाज आ रही है, ये ये होता है कि यार हम जो लैंग्वेज जानते हैं, अब देखो हम हिंदी जानते हैं तो हम सब कुछ हिंदी में ही सोचते हैं, ठीक है। सामने अगर कोई पक्षी किसी तरीके की आवाज निकाल रहा है तो हम क्या बोलेंगे, यार देख बुला रहा है मुझे, यार देख गाना गा रहा है। हमें क्या लगता है कि वो हमारी लैंग्वेज में गा रहा है और हम उसको हमारी ही लैंग्वेज में समझते भी हैं। लेकिन वो यहाँ पर यही बोल रहा है कि ये तो नेचुरल चीज है, कोई थोपी नहीं है, राइट। तो ऐसा ही वो ना पिजन्स पे थोप सकते हैं ना हम पर थोप सकते हैं। So just then the clock of the church struck 12 and the prayer song began. और इतने में ही 12 बज जाते हैं और चर्च बेल जो है वो बज जाती है। And M. Hamel began to speak but could not continue as he was overpowered by his emotions. अब इतनी देर जब ये बच्चे सब कुछ लिख रहे थे, एम हैमल जो है वो पूरी क्लास को निहार रहे होते हैं, एक एक चीज़ को जो भी वहाँ पर होती है। और जब वो उस चीज़ों को निहार रहे होते हैं तो वो ये सोच रहे होते हैं, मतलब वो ऐसा लग रहा था कि हर एक चीज़ को वो अपने मन में बसाने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। वो इतना ज़्यादा ओवरवेलम हो गए थे उस टाइम पर कि उन्हें समझ नहीं आ रहा था। वो ये सोच रहे थे 40 साल मैंने यहाँ पर दिए। इनफैक्ट उनके स्कूल के बाहर उनका खुद का गार्डन भी था, जो छोटे छोटे पौधे लगाए थे अब वो बड़े बड़े हो गए थे। बेल जो लगाई थी उन्होंने वो पूरी वहां पर खिड़कियों के ऊपर तक ऊपर पहुंच चुकी थी। तो वो उन्होंने खुद 40 साल मतलब वहां पर ही रहे, वो उनका घर था एक तरीके से। और जब ये सब हो रहा होता है तो ऊपर वाले फ्लोर से आवाज़ आ रही होती है, उनकी जो बेटी होती है वो सारा सामान वगैरह पैक कर रही होती है। सो एम हैमल जो है वो कुछ बोलने की कोशिश करते हैं पर बोल नहीं पाते, है ना, as he was overpowered by his emotions. क्योंकि आप बहुत सी बार जब आपको बहुत जोर से रोना आ रहा हो या आपको बहुत ज़्यादा ऐसे लग रहा हो तो आप बोल नहीं पाते हो, इमोशनल होते हो जब आप। So he took a piece of chalk and wrote the words Vive la France, meaning long live France, on the blackboard as large as he could. और उन्होंने क्या किया, उन्होंने फिर कुछ नहीं बोला, केवल एक चौक उठाया और बोर्ड के ऊपर बड़ा बड़ा लिख दिया Vive la France। कहने का मतलब लॉन्ग लॉन्ग लिव फ्रांस, जैसे हम बोलते हैं ना हिंदुस्तान जिंदाबाद, उस तरीके से। और वो एक जेस्चर करते हैं, बच्चों को बोलते भी नहीं है कि क्लास खत्म हो गई है, वो एक जेस्चर करते हैं ऐसे करके और सबको जाने के लिए कहते हैं। और यहाँ पे हमारा चैप्टर खत्म हो जाता है। So I wish and I hope आपको चैप्टर पसंद आया होगा। Bye bye guys, take care, see you in the next class.